पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में सात विकेट से जीत तो दर्ज कर रही है भारत ने, लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में मंगलवार रात को 9 बजे होने वाले मुकाबले के अंदर कौन से पांच ऐसे खिलाड़ी हैं भारतीय क्रिकेट टीम के जिन्हें मिलेगा मौका प्लेइंग इलेवन में अपनी काबिलियत, अपनी क्षमता दिखाने का वर्ल्ड कप में जाने के लिहाजे से? आपको बताएंगे इस वीडियो में। Cricket In India के चैनल पे आप, मैं हूं आपके साथ लक्षित। देखा जाए भारतीय क्रिकेट टीम को पहले टी ट्वेंटी मुकाबले की पहली पारी के अंत तक थोड़ा ना थोड़ा ऐसा एहसास हुआ होगा कि आप दिक्कतों में हैं, क्योंकि 12 ओवर्स का मुकाबला, लक्ष्य 109 रनों का, यानी कि बहत्तर गेंदें थी भारतीय बल्लेबाजों के पास। अगर एक लिहाजे से देखा जाए ये रन चेज मुश्किल लग रही थी, लेकिन दूसरी पारी में पिच ने किया आसान बर्ताव, बल्लेबाजी वहां पे हो गई आसान, जिसके चलते भारत को एक आसान सी जीत मिली। दीपक हुड्डा, हार्दिक Pandya और ईशान किशन की बेहतरीन बल्लेबाजी के चलते पहला टी ट्वेंटी मुकाबला तो हो गया एक शून्य से भारत है आगे, लेकिन इस सीरीज का आखिरी मुकाबला, दूसरा मुकाबला किस और जाएगा, किस पक्ष जाएगा वो तो हम देखेंगे, लेकिन कौन से ऐसे पांच खिलाड़ी जिन्हें मिल सकता है मौका, क्या होंगे टीम में चेंजेस और कौन से खिलाड़ियों को एक बार फिर से दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में मौका दिया जाएगा, वो अब आपको बताते हैं। सबसे पहले बात की जाए, एक चेंज वहां पे एक्सपेक्टेड माना जा रहा है, क्योंकि ऋतुराज गायकवाड़ को पहली पारी के दौरान फील्डिंग करते हुए काफ में इंजरी हुई, जिसके चलते दूसरी पारी में उन्होंने बल्लेबाजी नहीं की है। यहाँ पे देखा जा सकता है गायकवाड़ की जगह rahul tripathi को डेब्यू का मौका मिल सकता है पारी की शुरुआत करने के लिए ईशान किशन के साथ। इससे पहले भी rahul tripathi ने आईपीएल में कोलकाता, पुणे इन टीमों के लिए पारियों की शुरुआत की है और बेहतरीन शुरुआत करते हुए हमें नजर आए हैं वहां पे rahul tripathi. दूसरे चेंज की बात कर ली जाए, आवेश खान को आराम दिया जा सकता है, क्योंकि पहले मुकाबले में उन्हें एक विकेट तो मिली, दो ओवर्स में थोड़े से महंगे साबित हुए, लेकिन भारत को सबसे ज्यादा कमी खली डेथ गेंदबाजी में। पहले चार ओवर में भारतीय गेंदबाजों ने बाईस रन दिए और आखिरी आठ ओवर्स में भारतीय गेंदबाजों ने छियासी यानी कि छियासी रन लीक किए, जिसके चलते डेथ की गेंदबाजी को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए आईपीएल के सबसे economical death bowler Arshdeep Singh को डेब्यू दी जा सकती है और डेथ में वो बन सकते हैं भारत की बढ़िया गेंदबाजी की चाबी। ये दो चेंज हैं जो हो सकते हैं। तीसरा एक और चेंज जिसका अब अनुमान यहां लगाया जा रहा है, पहले मुकाबले के मैन ऑफ the match को ही बाहर बैठाया जा सकता है, क्योंकि युजवेंद्र चहल आपके लिए साउथ अफ्रीका का दौरा भी खेल कर आ रहे हैं और पहले मुकाबले में शानदार परफॉर्मेंस दी है, लेकिन बेंच पे आपने एक और स्पिनर बैठाया हुआ है साउथ अफ्रीका के दौरे से ही, नाम आता है यहाँ पर रवि बिश्नोई का। रवि बिश्नोई को भी अपनी फिरकी का जादू दिखाने का मौका दिया जा सकता है आयरलैंड के सामने दूसरे मुकाबले में। अगले दो खिलाड़ियों की बात कर ली जाए जिन्हें मौका मिल सकता है, ये दो खिलाड़ी आपके लिए प्लेइंग इलेवन का हिस्सा पहले मुकाबले में भी थे, दूसरे में भी उनके होने के आसार लगाए जा रहे हैं। यहाँ पे नाम जुड़ता है सूर्य कुमार यादव का। पहले मुकाबले में एकमात्र गेंद खेली, उसी पर एलबीडब्ल्यू हो गए। हालांकि वो गेंद थोड़ी सी फंस कर भी आई थी, जिसके चलते सूर्य कुमार यादव जो इंजरी से वापसी कर रहे हैं, साउथ अफ्रीका के दौरे का भी आपकी टीम में हिस्सा होने वाले थे और वर्ल्ड कप के लिहाजे से भी ये खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने के लिए। इसके चलते सूर्य कुमार यादव को एक बार फिर से मौका दिया जा सकता है। और आखिरी खिलाड़ी जिसको बाहर नहीं निकाला जाएगा पहले मुकाबले में खराब परफॉर्मेंस के बावजूद भी, वो नाम यहाँ पे जरूर होता है शुमार उमरान मलिक का। एकमात्र ओवर डाला, उसके अंदर हालांकि 14 रन जरूर दिए, लेकिन जब आप डेब्यू कर रहे होते हैं ना, आपके पेट में तितलियां होती हैं, एक एक्साइटमेंट होती है, नर्वसनेस होती है, जिसके चलते सिर्फ एक ओवर डलवाना उमरान मलिक से उनकी काबिलियता को जाहिर नहीं करता है। उमरान मलिक को मिल सकता है दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में भी मौका। लेकिन आप बताइए क्या है आपकी राय, किस खिलाड़ी को मौका मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में, क्या है आपकी राय, दीजिए हमें कमेंट सेक्शंस में। साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे, जानने के लिए क्रिकेट से जुड़ा हर एक लेटेस्ट अपडेट वो भी सबसे पहले।